असलाम अलेकूम वालकूम टुनो श्विथेरा आज हम बना रहें बगार वाले दही बड़े तो सबसे पहले मैंने एक कप बेसन लिया एक चुटकी मीठा सोडा पाणी एट करेंगे और इसका बैटर बना लेंगे बेटर जादा ठिक नहीं होना चाहिए ना जादा पतला होना चाहिए दर्म्याना होना चाहिए अब हम इसमें एट करेंगे नंबक हस्विजाय का वन टी स्पूल में इसमें लसर पिसाव आइट किया है अब हम दही को अच्छी तरह के से बीट करेंगे दही हमारी अच्छी सी बीट हो चुकी है अब हम इसमेट करेंगे काला नमक हस्विजाय का वन टी स्पून कुटीवी लाल मिर्च अच्छा सा इसको मिक्स करेंगे आइल हमारा गरम हो चुका है अब हम इसमें बैसन एट करते जाएंगे और बल्ले बनाते जाएंगे हम दर्मियाने साइस के बना रहें आप चाहें तो छोटे भी बना सकते हैं दो से तीन मिन तक इसको छोड़ देना है बिल्कुल मीडियम हीट पे अच्छी तरह किसे कुक हो जाएं फिर इसका साइड चेंज करेंगे अधर फोरण चमट चला लेंगे तोट जाएंगे यह रेडी हो चुके हैं अब हम इसको निकाल लेंगे इसको टिश्यू पेपर के ऊपर रखेंगे अच्छा साइसको आइल जो है वो निकल जाए एक स्ट्राइल फिर हम इसको ठंडा होने के बाद पानी एट करेंगे पानी में इसको पांच में तक छोड़ देंगे अब हम इसको प्रेस करते जाएंगे और सर्विंग फ्रे में एड़ करते जाएंगे अब हम इसके ऊपर जो दही का मिक्सचर है वो एड़ करेंगे अब हम बगार बनाएंगे थोड़ा सा मेन वाइलिट किया है पैन में आफ टी स्पून जीरा एड़ किया है लिका सा ब्राउन हो जाए जीरा थोड़ा सा मिसमें कडी पता एड़ करें अगर आपके पास कडी पता अवेलबल नहीं है तो आप ऐसे भी बगार दे सकती है अब हम इसको हलका सा फ्राइ करें गहरी मिर्चों को और हम इसके ऊपर एड़ कर देंगे अब हम इसके ऊपर एड़ करें चाट मुसाला पाउडर तो ज़रूर रेसेपी ट्राय करें इफतारी में बनाके इंजॉय करें मिलते हैं अगली वीडियो में टेक कियर अलाफिज